दोस्तों, अगर आपके पास भी humara india credit cooperative society limited का बॉन्ड है और आपको भी अगर समस्या आ रही है उसको crcs पोर्टल पे ऑनलाइन करने में, तो घबराएं नहीं। आज के इस वीडियो में आपको हम बताएंगे कि आप कैसे humara india का बॉन्ड को ऑनलाइन कर पाएंगे, क्योंकि humara india में भी बहुत सारे लोगों को समस्या आ रही है कि वहाँ पे अकाउंट नंबर क्या डालें, सर्टिफिकेट नंबर क्या डालें, मेंबरशिप नंबर क्या डालें, डिपॉजिट अमाउंट क्या डालें, मैच्योरिटी अमाउंट डालें कि डिपॉजिट अमाउंट डालें, मैच्योरिटी डेट डालें कि अकाउंट ओपनिंग डेट डालें। ये बहुत सारी समस्याएं लोगों को आ रही हैं। कमेंट बॉक्स में बहुत सारे लोगों ने हमसे क्वेरी भी की है। तो आज के इस वीडियो में आपको हम स्टेप बाय स्टेप बताएंगे और आपके स्क्रीन पर humara india का बॉन्ड आपको सामने रख के और आपको हम बताएंगे कि आप कहाँ से क्या चीज़ डाल सकते हैं, मतलब कि बॉन्ड पे कहाँ आपका अकाउंट नंबर लिखा मिलेगा, कहाँ आपको मेंबरशिप नंबर लिखा मिलेगा, कहाँ आपको सर्टिफिकेट नंबर मिलेगा। ये बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको अभी भी डाउट है। तो आप बने रहिएगा इस वीडियो में। आपको हम लेकर चलते हैं स्क्रीन पर और दिखाते हैं भर के स्टेप बाय स्टेप कि आप humara india का कैसे ऑनलाइन कर पाएंगे crcs पोर्टल पे। और अगर आपने और सारा वीडियो नहीं देखा है, जैसे क्रेडिट कोऑपरेटिव का कैसे ऑनलाइन करें, सहारा यूनिवर्सल का कैसे ऑनलाइन करें, तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे वीडियो के लिंक मिल जाएंगे। जितने भी सहारा से रिलेटेड हमने आज तक वीडियो बनाया है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप जाकर वहां से वीडियो देखकर और अपना आवेदन कर सकते हैं। तो आइए आपको लेकर चलते हैं स्क्रीन पर, आपको बताते हैं स्टेप बाय स्टेप कि humara india का आप कैसे ऑनलाइन करेंगे। और दोस्तों, आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिए ताकि और लोगों को इससे मदद मिल सके।
सबसे पहले आपको अपने मोबाइल या फिर अपने कंप्यूटर में कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है, जैसे कि गूगल या फिर गूगल क्रोम, और आपको सर्च बार में टाइप करना है H T T P S semi colon M O C R E F U N D dot C R S dot G O V dot in. इतना लिख के आपको सिंपली सर्च पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सर्च पे क्लिक करेंगे, आपके सामने मोदी जी का फ़ोटो लगा हुआ crcs का ऑफिशियल वेबसाइट खुल जाएगा, जहां आपको जमाकर्ता पंजीकरण, जमाकर्ता लॉगिन, माननीय सुप्रीम कोर्ट का आदेश, सारे ये बहुत सारे ऑप्शन आपको दिखाई देंगे। अब आपको हम दिखाते हैं, आप दाहिने साइड में ऊपर से चाहे तो अपना लैंग्वेज भी चेंज कर सकते हैं, जहां आप देख सकते हैं कि ऊपर दाहिने साइड में कोने में आपको इंग्लिश और हिंदी दिया है। आप इंग्लिश पे क्लिक करेंगे तो आपका सारा मेनू इंग्लिश में दिखाई देगा, हिंदी पे क्लिक करेंगे तो आपको हिंदी में दिखाई देगा। आप जैसे भी आप देखना चाहें, आप अगर हिंदी में पढ़ने में आसानी होती है तो आप हिंदी में भी आसानी से सारे इसमें पढ़ सकते हैं, लॉगिन कर सकते हैं। अब आइए आपको सबसे पहले हम जमाकर्ता पंजीकरण पर क्लिक करके दिखाते हैं कि आपको कैसे अपना पंजीयन करना है। तो जमाकर्ता पंजीयन पंजीकरण पर क्लिक करने के बाद आपके सामने विंडो ओपन होगा, जहां आप देख सकते हैं कि आपका आधार नंबर और मोबाइल नंबर आपको इसमें डालना है। आधार नंबर का आपको लास्ट का चार डिजिट ही डालना है और मोबाइल नंबर आपको वही डालना है जो आपके आधार में लिंक हो। तो सबसे पहले आप ऊपर वाले में अपना आधार का जो लास्ट का चार डिजिट है आप वो इसमें डाल देंगे और फिर आपको नीचे वाले में आधार से जो भी आपका मोबाइल नंबर जुड़ा होगा आपको मोबाइल नंबर डालकर और सीधे आपको ओटीपी प्राप्त करें पर क्लिक करना है। ये सेम काम आप अपने मोबाइल में भी कर सकते हैं, जिसके लिए आपको अपने मोबाइल में गूगल या फिर गूगल क्रोम कोई भी या ब्राउज़र ओपन कर सकते हैं। मैं आपको मोबाइल में भी करके दिखा दे रहा हूँ। आप मोबाइल में गूगल ओपन कर लेंगे। गूगल ओपन करने के बाद आपको यहाँ भी वही सर्च बार में टाइप करना है H T T P S semi colon और जो हमने वहाँ पे टाइप किया था S E M O C A C R E F U N D dot G O V dot in, ये आपको यहाँ पे टाइप करके और सीधे आपको सर्च पे क्लिक कर देना है। सर्च पे क्लिक करने के बाद आपके सामने जो विंडो ओपन होगा, आपको सबसे जो ऊपर साइड दिखाई दे रहा है M O C R E F U N D dot C R S dot G O V dot in, आपको सिंपली इस पर क्लिक करके इसको ओपन कर लेना है। जैसे ही आप सबसे ऊपर वाले लिंक पे क्लिक करेंगे आपके सामने ऐसा एक इंटरफेस दिखाई देगा। अब आपको ऊपर दाहिने साइड में सबसे ऊपर थ्री डॉट दिखाई दे रहा होगा, आपको ऊपर उस पर क्लिक करके और desktop site desktop desktop site पे आपको टिक कर लेना है। तो आपका जो मेनू इंटरफेस होगा वो ऐसा कुछ आपको दिखाई देगा। अब आपको सेम टू सेम वही ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे जो हमने आपको लैपटॉप पे दिखाया था। अब यहाँ पर आपको फिर से जमाकर्ता रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है, फिर आपको अपना आधार का लास्ट चार डिजिट नंबर डालना है, फिर मोबाइल नंबर डालना है और जैसे लैपटॉप में आप प्रोसेस कर रहे थे यहाँ पर मोबाइल में भी आपको सेम प्रोसेस करना है। आप ध्यान दें, मैं आपको लैपटॉप पे ही बताऊंगा क्योंकि लैपटॉप में इंटरफेस कुछ अच्छा दिखाई देता है, मोबाइल में आपको अच्छे से नहीं दिखाई देगा। तो मैं आपको लैपटॉप पे ही करके दिखाऊंगा, लेकिन आप सेम प्रोसेस जो मैं लैपटॉप पे करूंगा आपको सेम प्रोसेस अपने मोबाइल में करना है और आप सेम टू सेम वही प्रोसेस करके अपना आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो अब आ गए हैं अपने हम लैपटॉप की स्क्रीन पर और आपको दिखा रहे हैं कि कैसे आप अपना रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। तो सबसे पहले आपको ऊपर में अपना आधार का लास्ट का चार डिजिट अंक डाल देना है। याद रखें, आधार का लास्ट का चार डिजिट आपको डालना है और फिर नीचे आपको अपना मोबाइल नंबर डालकर और फिर ओटीपी प्राप्त करें पर आपको सिंपली क्लिक करना है। ओटीपी प्राप्त करें पर क्लिक करने के बाद आपका जो आधार में मोबाइल नंबर जो लिंक रहेगा उस पर आपको एक ओटीपी प्राप्त होगा, जिसको आपको यहाँ पे ओटीपी दर्ज करें वाले बॉक्स में डाल देना है। ओटीपी डालकर आपको नीचे ओटीपी सत्यापित करें पर सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ओटीपी सत्यापित करेंगे और ओटीपी सत्यापित करें पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। आप देख सकते हैं कि स्क्रीन पर लिखा है आधार डेटा का उपयोग करने के लिए जमाकर्ता की सहमति। आपको ये सारे पॉइंट बारी बारी से आपको अच्छे से पढ़ लेना है और सारे पॉइंट पढ़ने के बाद ही आपको नीचे जो एक बॉक्स दिया है नियम और शर्तें, उस चेक बॉक्स पे आपको क्लिक करके और मैं सहमत हूँ पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। मैं सहमत हूँ पर क्लिक करने के बाद आपको फिर से अगला पर क्लिक करना है।
जैसे ही आप अगला पर क्लिक कीजिएगा, आप देख सकते हैं कि आपके सामने एक ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा जहां अब आप सेकेंड स्टेप में अब आप पहुंच चुके हैं। आप ऊपर देख रहे होंगे आपको छः स्टेप में ये सारे प्रोसेस को पूरा करना है। पहला स्टेप आपका यूडीआईडी घोषणा है, दूसरा है आपका व्यक्तिगत विवरण, तीसरा है आपका दावा विवरण, चौथा है आपका प्रपत्र जनरेट करें और पांचवा है दस्तावेज अपलोड करें और लास्ट है आपका पावती और रसीद। कहने का मतलब कि आपको इन्हीं छः स्टेप में आपको अपना आवेदन को अंतिम रूप देना है।
अभी यहाँ दूसरे स्टेप में आपको सबसे पहले आधार नंबर वाले बॉक्स में अपना बारह अंक का आधार नंबर डाल देना है और ओटीपी प्राप्त करें पर आपको सिंपली क्लिक करना है। ओटीपी प्राप्त करें पर आप क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल पे एक ओटीपी आएगा, जो मोबाइल नंबर आपके आधार में अपडेट है उस पर आपको एक ओटीपी प्राप्त होगा। उस ओटीपी को आप इंटर ओटीपी वाले बॉक्स में आप डाल देंगे और फिर आपको ओटीपी सत्यापित करें पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सत्यापित पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक पूरा डिटेल खुल गया जाएगा आपके आधार कार्ड से संबंधित। जैसा कि आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे सामने आपका पूरा नाम, जन्म की तारीख, पिता पति का नाम, आधार सीडेड बैंक मतलब आपके आधार से कौन सा बैंक लिंक है उसका नाम भी आ जाएगा और नीचे आपका ईमेल आईडी डालने का एक ऑप्शन आएगा। आप चाहें तो अपना ईमेल आईडी डालकर और अपना ईमेल को वेरीफाई कर सकते हैं। तो मैं अपना ईमेल आईडी यहाँ पे डालकर और फिर हम ईमेल सहेजे पर क्लिक करेंगे आप, तो आपका ईमेल आईडी जो है वह इस साइट पर रजिस्टर हो जाएगा। ईमेल आईडी रजिस्टर होने के बाद आपको सामने एक मैसेज आएगा, वो आपका ईमेल आईडी सक्सेसफुल रजिस्टर होने का मैसेज होगा। जैसा कि आप स्क्रीन पर पढ़ पा रहे होंगे, व्यक्तिगत विवरण सफलतापूर्वक सहेजा गया। अब सिंपली आपको अगला पर क्लिक कर देना है।
अगला पे क्लिक करते ही अब आपके सामने जो विंडो ओपन होगा उस यहीं पे आपको अब अपना सारा डिटेल डालना होगा अपने बॉन्ड का। जी हाँ, आपके पास जितने सारे बॉन्ड होंगे सारे बॉन्ड को आपको यहीं पे बारी बारी से डिटेल डालना होगा और फ़ोटो उसका सेलेक्ट करके और सबमिट करना होगा। अभी चूँकि हम आपको हमारा इंडिया क्रेडिट कोऑपरेटिव का बॉन्ड भर कर दिखाने वाले हैं, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट रहेगा कि आप भी अगर हमारा इंडिया का ऑनलाइन करने जा रहे हैं तो सबसे पहले आप यह श्योर हो लें कि आपने सारे बॉन्ड अपने साथ रख लिया है। जी हाँ, आपके पास जितने भी हमारा इंडिया का बॉन्ड है आप उसको एक साथ इकट्ठा कर लें और बारी बारी से सबको ऑनलाइन करें, क्योंकि एक बार अगर आपने सारा ऑनलाइन कर दिया और आपसे कोई बॉन्ड छूट जाएगा तो फाइनल सबमिट करने के बाद आप फिर उस बॉन्ड को दोबारा ऑनलाइन नहीं कर पाएंगे। इसलिए आप संतुष्ट हो लें कि आपके पास सारे बॉन्ड हैं, तभी आप बारी बारी से उसका आवेदन ऑनलाइन करें। अब आप humara india का एक बॉन्ड अपने हाथ में उठा लें और उसी में से डिटेल देख देख कर आपको यहाँ पे भरते जाना है। सबसे पहले आप ऊपर सोसाइटी का नाम में humara india चूज कर लेंगे। फिर आपको अपने बॉन्ड में से देखकर नीचे सदस्यता संख्या यानी मेंबरशिप नंबर आपको डाल देना है जो आपके बॉन्ड में लिखा होगा।
फिर उसके नीचे आप देखेंगे तो खाता संख्या दिया होगा, आपके बॉन्ड में खाता संख्या भी दिया होगा। आपको अपने बॉन्ड में से देखकर सिंपली नीचे खाता संख्या भर देना है। खाता संख्या डालने के बाद अब आपको नीचे रसीद संख्या डालना है। जी हाँ, आपके बॉन्ड पर रसीद संख्या भी दिया होगा, आप ध्यान से पढ़कर और रसीद संख्या यहाँ पर बॉन्ड में से अपने देख देख कर डाल देंगे। रसीद संख्या डालने के बाद आपको नीचे प्रमाण पत्र या पासबुक नंबर दिखाई देगा। आपके बॉन्ड पर आप सबसे ऊपर देखिएगा तो जो बोल्ड अक्षर में लिखा रहेगा वही आपका प्रमाण पत्र संख्या या पासबुक नंबर वही कहलाएगा। आपको वही यहाँ पे सिंपली डाल देना है। अब आपको नीचे खाता खोलने की तिथि दिखाई दे रही होगी। आपके बॉन्ड पर खाता खोलने की तिथि यानी कि अकाउंट ओपनिंग डेट भी लिखा है, आप वहाँ से देखकर यहाँ पे वो डेट लिख सकते हैं। फिर आपको अपने बॉन्ड में से देखकर पर जमा योगदान राशि भी लिख देना है, यानी कि डिपॉजिट अमाउंट कितना है वो आपको लिख देना है। फिर नीचे आप देखेंगे तो आपको कोई आंशिक भुगतान प्राप्त हुआ, ये एक ऑप्शन दिखाई देगा। अगर आप जिस बॉन्ड का भी ऑनलाइन कर रहे हैं उस बॉन्ड में से कभी आपने sahara india से कोई भी आंशिक भुगतान लिया होगा तो आपको इस चेक बॉक्स पे क्लिक कर देना है और आपने कितना भुगतान लिया था उसका डिटेल यहाँ पे डाल देना है। फिर नीचे आप देखेंगे कि यहाँ पे लिखा है क्या आपने सोसाइटी से ऋण लिया है। जिस बॉन्ड का अभी आप ऑनलाइन कर रहे हैं उस बॉन्ड पे अभी कभी आपने अगर sahara india से लोन लिया होगा तो उस लोन का डिटेल आपको इस चेक बॉक्स पे क्लिक करते ही नीचे आपको ऑप्शन खुलेगा और वहाँ पे आपको डाल देना है कि आपने कितना लोन लिया था और कितना उसमें से मूलधन आपने जमा कर दिया था। अगर आपने लोन नहीं लिया है या फिर आंशिक भुगतान नहीं लिया है तो आपको इसको ऐसे ही छोड़ देना है, चेक बॉक्स पे क्लिक नहीं करना है। अब आपको नीचे चूज फाइल पे क्लिक करना है। चूज फाइल पे क्लिक करते ही आप रिडायरेक्ट हो जाएंगे वहां पर जहां आपने पहले से ही बॉन्ड का फोटो खींच के रखा हुआ है। आपको वहां से अपना बॉन्ड को सेलेक्ट कर लेना है और ओपन कर लेना है। जैसे ही आप ओपन कीजिएगा आप देखेंगे कि आपके दाहिने साइड में वो बॉन्ड खुलकर आ जाएगा और आप यहाँ से आराम से मिला सकते हैं सारा डिटेल कि आपने बगल में सब डिटेल सही सही भरा है कि नहीं, चाहे वो अकाउंट नंबर हो, चाहे वो डिपॉजिट अमाउंट हो, चाहे वो मेंबरशिप नंबर हो, सारा आप पहले डिटेल मिला लेंगे आराम से। जब आप ये श्योर हो जाए कि आपने सारा डाटा सही सही भर दिया है तो आपको एक नीचे ऑप्शन दिखाई देगा दावा जोड़े का, आपको दावा जोड़े पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप दावा जोड़े पर क्लिक कीजिएगा आपका ये डाटा सर्टिफिकेट आपका जो है वह सेव हो जाएगा, यानी कि आपका एक बॉन्ड का काम खत्म। जैसे ही वो आपका डाटा सेव होगा आपके स्क्रीन पर एक नया विंडो ओपन हो जाएगा जहां पर आप फिर से अपना सोसाइटी का नाम चूज करके और दूसरा आप सर्टिफिकेट लेकर और उसका डाटा सारा आप भर सकते हैं और फिर आप नीचे जाकर दावा जोड़े पर क्लिक कर देंगे तो आपका दूसरा डाटा भी सेव हो जाएगा। ऐसे ही आपके पास 50, 100, 200 जितने भी बॉन्ड हैं आप सब उस सबको ऐसे ही बारी-बारी से यहाँ पे ऑनलाइन कर सकते हैं, यानी कि दावा जोड़ सकते हैं। आप देख सकते हैं कि आप जितने सारे बॉन्ड का डाटा फिल करेंगे, दावा जोड़ते जाएंगे, आपका नीचे वो ऐड होता जाएगा। आप बारी-बारी से मिला लेंगे कि अपना सारा डाटा आपका जो है वह नीचे ऐड हो रहा है कि नहीं, क्योंकि आप 50 100 जितने भी डाटा आप ऑनलाइन करेंगे आपका सारा नीचे ऐड होता जाएगा। आप दावा जोड़े पर क्लिक करते जाएंगे और आपका डाटा नीचे
जमा होता जाएगा। अभी मैंने आपको पहले डाटा भर के और तब सर्टिफिकेट अपलोड करके दिखाया है, लेकिन अब मैं आपको पहले एक सर्टिफिकेट अपलोड करके और तब उसी सर्टिफिकेट में से डाटा भर के दिखाऊंगा, ताकि आपको अच्छे से समझ में आए कि मैं कहाँ से अकाउंट नंबर डाल रहा हूँ, कहाँ से रसीद नंबर डाल रहा हूँ, कहाँ से डिपॉजिट अमाउंट डाल रहा हूँ और कहाँ से मैं डिपॉजिट डेट डाल रहा हूँ। तो सबसे पहले मैं एक सर्टिफिकेट अपलोड कर लेता हूँ, फिर आपको मैं दिखाता हूँ उसी में से भर के, ताकि आपको सारा प्रोसेस अच्छे से समझ में आए। आप भी दोनों तरीके में से कैसे भी कर सकते हैं, या तो आप पहले डाटा भर के तब सर्टिफिकेट अपलोड कीजिए, या फिर पहले सर्टिफिकेट अपलोड करके तब डाटा भरिए। दोनों में से आप कोई भी प्रोसेस कर सकते हैं। अभी आप देख सकते हैं कि मैंने चूज फाइल पर जाकर और एक सर्टिफिकेट पहले अपलोड कर लिया है। आप देख सकते हैं कि ये humara india का गोल्डन ए डबल का सर्टिफिकेट है। इसी में से देखकर हम सारा डिटेल अपना भरते जाएंगे। सबसे पहले हम सबसे ऊपर सोसाइटी का नाम है humara india credit cooperative choose कर लेंगे। अब हमको नीचे सदस्यता संख्या डालना है, यानी कि मेंबरशिप नंबर डालना है, जो आपके बॉन्ड पर आप देखेंगे तो दाहिने साइड में आपको किनारे सबसे लिखा मिल जाएगा। यहीं से मेंबरशिप नंबर देखकर आपको अपने फॉर्म में फिलअप कर देना है। आप जो भी डेटा भरेंगे आप ध्यान देंगे कि आपको वो डेटा एकदम सावधानी पूर्वक भरना है। मेंबरशिप नंबर या सदस्यता संख्या लिखने के बाद आपको यहाँ पे अब खाता संख्या लिखना है, यानी कि अकाउंट नंबर लिखना है, जो आपके बॉन्ड पर लिखा होगा। आप देख रहे होंगे जहाँ अभी कर्सर ब्लिंक कर रहा है, आपको वहीं पे अकाउंट नंबर लिखा दिखाई देगा। आपको यहीं से देखकर अकाउंट नंबर लिख देना है। अकाउंट नंबर लिखने के बाद आपको रसीद संख्या यानी कि रिसिप्ट नंबर लिखना है, जो कि आपके बॉन्ड पर लिखा दिखाई देगा सबसे ऊपर। आप ध्यान देंगे कि रिसिप्ट नंबर जो है वह होलोग्राम नंबर के नीचे लिखा गया होगा। आप ध्यान दें कि आप रिसिप्ट नंबर के बदले होलोग्राम नंबर न डाल रहे हों। रिसिप्ट नंबर डालने के बाद आपको प्रमाण पत्र पासबुक नंबर डालना है, जो आपके बॉन्ड पर सबसे ऊपर आपको बड़े-बड़े अक्षर में बोल्ड अक्षर में लिखा दिखाई देगा। आप देख रहे हैं कि यही आपका बॉन्ड नंबर या फिर पासबुक नंबर है, इसी को आपको यहाँ पे डाल देना है। अब आपको नीचे खाता खोलने की तिथि डालना है, यानी कि अकाउंट ओपनिंग डेट डालना है। यह भी आपको आपके बॉन्ड पर लिखा दिखाई मिल जाएगा। जहाँ पे ऑन डेट लिखा होगा आप देखेंगे कि वहाँ पे एक डेट लिखा होगा, वही डेट आपका अकाउंट ओपनिंग डेट है। और ध्यान देंगे कि नीचे आपका सबसे नीचे मैच्योरिटी डेट लिखा होगा, वो आपको नहीं डालना है, आपको अकाउंट ओपनिंग डेट ही डालना है। खाता खोलने की तिथि डालने के बाद आपको अब नीचे जमा योगदान राशि डालना होगा, जो कि आपके बॉन्ड पर आपको लिखा दिखाई देगा, a sum of rupees in figure. वहाँ पे आपको आपका अमाउंट लिखा दिखाई देगा जो आपका जमा राशि होगा। ध्यान देंगे नीचे आपका मैच्योरिटी अमाउंट है, मैच्योरिटी अमाउंट आप, आपको नहीं डालना है, आपको केवल अपना डिपॉजिट अमाउंट डालना है। अब आपको नीचे कोई आंशिक भुगतान प्राप्त हुआ का ऑप्शन दिखाई देगा। अगर आपने इस बॉन्ड पर कभी सहारा से कोई आंशिक भुगतान लिया होगा तो आपको इस पर क्लिक करके उसका डिटेल नीचे भर देना है। फिर उसके नीचे आपको दिखाई देगा क्या आपने सोसाइटी से ऋण लिया है। अगर आपने कभी इस बॉन्ड पे लोन लिया होगा सहारा से तो आपको इस पर क्लिक करके और आपने कितना लोन लिया था वो डाल देना है और आपने कितना उसमें मूलधन चुकाया है आपको वो डाल देना है। अगर आपने ये दोनों नहीं किया है तो आपको दोनों बॉक्स को अनचेक कर देना है। फिर आपको दावा जोड़े पर क्लिक कर देना है, आपका डिटेल जो है इस सर्टिफिकेट का वो सेव हो जाएगा। ऐसे ही बारी बारी से आपको सारे अपने बॉन्ड का डिटेल भर देना है और उसको दावा जोड़े पर क्लिक करते जाना है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप ज़रूर कमेंट कीजिएगा और ये भी कमेंट कीजिएगा कि आपको क्या प्रॉब्लम आ रहा है, ताकि हम उसके लिए एक अलग से वीडियो और बना सकें।
और आप अगर इस चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए ताकि वो भी इस वीडियो का फ़ायदा उठा पाएँ। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, अपना ख्याल रखिए।